सो गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों आज हम आपको नीट का एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चंस लेके आए हैं जो कि 2020 में पूछा गया था। तो बच्चों नीट के एग्ज़ाम के अंदर खास करके फिजिक्स में डायमेंशन और फार्मूला के क्वेश्चन, ठीक है बच्चों, अक्सर आते रहते हैं, ठीक है। This is one of them, ठीक है। और बच्चों एक ऐसा क्वेश्चन, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक चीज़ की क्लियरिटी आप लोगों को रखना बहुत ज़रूरी है कि आप लोग को फिजिक्स का सारा इक्वेशन याद रहे और उस इक्वेशन को सॉल्व करने आने का तरीका पता रहना चाहिए, ठीक है बच्चों। और देखिए बच्चों यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे पूछ रहा है stress, sorry dimension of stress are, मतलब Stress का डायमेंशन क्या होता है, ठीक है बच्चों। So as per the simple formula stress is equal to बच्चों कितना होता है, क्या होता है, stress is equal to pressure होता है और pressure is equal to F by A means force by area होता है। तो बच्चों यहाँ देखिए आप, ठीक है बच्चों, यहाँ देखिए आप, मैं लिख दे रहा हूँ आपको, pressure is equal to force by area, ठीक है। तो यहाँ पे Force, Force का डायमेंशन क्या होता है, Force का डायमेंशन होता है M one L one T minus two, ठीक है, अपॉन जो ए है हमारा, ठीक है, area A resist L two, ठीक है, तो यहाँ पे ये L two हो जाएगा, ठीक है। और, और बच्चों अब अगर इसको थोड़ा सा और हमें आगे मतलब इस प्रोसीजर को करना है तो बच्चों यहाँ पे हमारा हो जाएगा सीधे M one L minus one T minus two हो जाएगा बच्चों यहाँ पे। और ये बच्चों हमारा आंसर है, क्या Stress का डायमेंशन है। तो बच्चों ऑप्शन में कहीं दिख रहा है ये, हाँ ऑप्शन में हमारा सेकंड वाला ऑप्शन जो हमारा करेक्ट है, ठीक है बच्चों। और बच्चों this question was in your NEET 2020, ठीक है। तो बच्चों अगर आप लोग को इस तरीके से क्वेश्चन को जानना है या टिप्स एंड ट्रिक समझना है तो बच्चों प्लीज़ do like subscribe और माय यूट्यूब चैनल। और बच्चों कोई भी डाउट है नीट को लेके तो बच्चों आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। और बच्चों मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, वो कॉन्सेप्ट आपका क्रिस्टल क्लियर मैं करके दम लूँगा, ठीक है। तो बच्चों ये था वीडियो। तो बच्चों अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना कि हाँ सर बहुत अच्छा बनाया आपने। ओके बच्चों, thank you.